लोगसबा चुनाव से पहले कॉंग्रेस अपनी भारत जोडो न्यायात्रा कर रही है जिस यात्रा के जरीये कॉंग्रेस से समय नॉर्थ इस्ट पर ज्यादा फोकस कर रही है हाल ही में यहीं एक रैली को सम्मोधिच करते हुए कॉंग्रेस के राश्री अध्यक्ष मलिकारजन खड़गे ने अपने बूत एजेंटों के तुलांकुत्तों से की थी जिसके बाद ये मामला खासा करमाया और सोशल मीडिया पर उनकी खूब किरकरे भी बीजेपी के तमाम नेताओं ने उनकी भाशन पर प्रतिकरिया दी और लोगों ने भी उन्हें खूब टोल किया ये मामला अभी तक शांत भी नहीं हुआ था कि अपने अनरगल बयानों के कारण सुर्खियों में रहने वाले राहुल गांदी एक बार फिर से चर्चा में है उसी वज़ा से जिस वज़ा से वे एकसर रहते हैं या तो अपनी अजिवों करी बयानों के कारण या फिर हरकतों के कारण और इस बार उन्होंने एक ऐसी हरकत कर दी है जो आप भी देखेंगे तो शायद अपनी आखों पर यकीन नहीं कर पाएंगे दरसल एक रैली के दौरान कॉंग्रिस नेता राहुल गांदी जिस गारी में थे उसी गारी में कुत्ते का बच्चा भी था जिसे राहुल गांदी बिस्किट खिला रहे थे लेकिन कुत्ते ने वो बिस्किट अपने मूँ से लगाया और फिर नहीं खाया फिर राहूल गांदी ने वही बिस्किट अपने एक कार्यकरता को दे दिया और नॉर्मली बात करना लगे ऐसे रियक्ट किया जैसे मानों कुछ हुआ ही नहो इस घटना का वीडियो फोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रहा है इसलिए पहले तो आप ये वीडियो देखिए इस वीडियो के आने के बाद ये वीडियो फोशल मीडिया पर जम कर आग की तरह फैल रहा है बीजेपी नेता अमितमालवीय ने इस वीडियो को पोस्ट किया और लिखा अभी कुछ दिन पहले कॉंग्रेस अध्यक्ष खरगे जी ने पार्टी के बूत एजेंटों की तुलना कुट्टों से की और यहां राहुल गांदी अपनी यात्रा में एक कुट्टे को बिस्किट खिला रहे हैं और जब कुट्टे ने नहीं खाया तो वही बिस्किट उन्होंने अपने कार्यकरता को दे लिया पार्टी का अध्यक्ष और युवराज अपने पार्टी कारेकरताओं के साथ कुत्ते की तरह बरताव करे तो ऐसी पार्टी का लुप्त हो जाना ही स्वभाविक है इस पोस्ट के कमेंट सेक्शन में भी राहुल गांदी और कॉंग्रिस के विरोध में लोगों ने भर भर के कमेंट किये हैं इसके अलावा बीजेपी मुंबई की सैसेयोजग पलवी ने इसे पोस्ट करते हुए लिखा कि पहले राहुल गांदी ने जिस प्लेट में अपने कुत्ते पीडी को बिस्किट दिया उसी प्लेट में हिमंता विश्वा सर्मा को भी बिस्किट दिया फिर कॉंग्रिस अध्यक्ष खडगे जी पार्टी की तुलना कुत्तों से करते हैं और हम शेहजादे ने पार्टी कारकरता को एक कुत्ते द्वारा अस्विकार किया गया बिस्किट दिया क्या ये उनकी पार्टी के कारेकरताओं का समर्थकों और मतदाताओं के प्रती उनका सम्मान है इस पोस्ट का जवाब देते हुए असम की मुख्यमंतरी हिमंता विश्वा सर्मा ने कहा पलवी जी राहूल गांदी ही नहीं बलकि पूरा परिवार मुझे वो बिस्किट नहीं खिला सका मुझे असमिया और भारती होने पर गर्ब है मैंने खाना खाने से इंकार कर दिया और कॉंग्रिस से तुरंत इस्तीफा दी दिया बता दें कि एक इंटर्व्यू में एक बार हिमंता विश्वा सर्मा ने अपने साथ हुई एक घटना बताई थी उन्होंने कहा था कि वो एक ज़रूरी बैठक के लिए राहूल गांदी से मिलने गए थे लेकिन राहूल गांदी वहाँ सिर्फ अपने कुटे पिद्दी के साथ खेलने में व्यस्त थे वो जैसे ही किसी मुद्दे पर बात करते तो राहूल जवाब देते तो क्या हुआ हिमंता ने कहा था कि उन्हें ऐसा बरताव देखकर हैरानी भी थी उसी दोरान चाय बिसकेट आया तभी उनका कुटा गया और उसी प्लेट से बिसकेट उठाकर खाने लगा उन्हें लगा कि अब शायद राहूल गांदी प्लेट बदलेंगे हालंकि ऐसा नहीं हुआ बाकि नेता उसी प्लेट से उठाकर खाने लगे और हिमनता विश्वसर्मा ने उसी शण निर्णे लिया कि वो कॉंग्रिस को छोड़ देंगे यानि कि इस वीडियो से इसाफ समझा जा सकता है कि उनका ये बढ़ताओ आज का नहीं है बहुत पुराना है इस वीडियो पर क्या है आपकी राए हमें कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताएं